नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, क्या आपको भी नसों में दर्द रहता है या आपको नसों में कमजोरी है या दबी हुई नस की समस्या है या आपको साइटिका का दर्द है, स्लिप डिस्क पेन है, joint pain है, घुटनों में दर्द की समस्या है, घुटनों में ग्रीस की समस्या है, कमर में दर्द रहता है या शरीर के किसी भी हिस्से में आपको दर्द रहता है, आपके शरीर में हड्डियों की कमजोरी है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दो चमत्कारी नुस्खों के बारे में बताएंगे, जिसका सिर्फ यदि आप दो बार प्रयोग कर लेते हैं ना, तो दो बार के प्रयोग में ही ये आपकी समस्या को जड़ से खत्म करने की ताकत रखता है। रातों रात में ये आपके दर्द को चूस जाएगा, आपको किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द नहीं होगा, आपको बुढ़ापा आने से भी रोकेगा, आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। और आपने करना क्या है, सिर्फ इन दो नुस्खों को अपनाना है। आप आजमा कर देखिए और कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि आपको इस नुस्खे का रिजल्ट कैसा आया, क्योंकि मैं सौ से अधिक लोगों पर इसका प्रयोग कर चुका हूं और उन पर इसका सौ परसेंट रिजल्ट आया है। तो इसलिए मैं कह सकता हूं कि आपके ऊपर भी इसका सौ परसेंट रिजल्ट आएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं इन दोनों नुस्खों के बारे में। दोस्तों, सबसे पहला नुस्खा आपकी शरीर की कमजोरी को, दबी हुई नस को और नसों में दर्द को दूर करने वाला। इसके लिए आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए methi dana और kalonji. दोस्तों आपने क्या करना है, एक चम्मच methi dana, एक चम्मच kalonji के बीज लेकर एक गिलास पानी में भिगोकर रखा रहने देना है और सुबह खाली पेट आपने इसका सेवन करना है हर रोज। उस पानी को भी पीना है, इन बीजों को भी चबा चबा कर खा लेना है। ये क्या करेंगे, आपके शरीर को अंदर से मजबूत करेंगे। ये हो गया अंदर के लिए नुस्खा। ये आपको बुढ़ापा आने से रोकेगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाएगा, कमजोरी का इलाज करेगा, हड्डियों की कमजोरी का इलाज करेगा, दबी हुई नस की समस्या को दूर करेगा और नसों में दर्द का भी इलाज करेगा। अब आता है दूसरा नुस्खा, जो sciatica, slip disc pain, joint pain, कमर दर्द, घुटनों का दर्द, यानी हर प्रकार के दर्द का इलाज करेगा। जो भी आपको किसी चोट के कारण दर्द है या मोच के कारण दर्द है या हड्डियों की कमजोरी के कारण दर्द है, यानी किसी भी प्रकार का दर्द है, ये उसको हरने का काम करेगा। इसके लिए आपको बनाना है ये तेल। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं इस तेल को। दोस्तों इस तेल को बनाने के लिए जो आपको सबसे पहली सामग्री चाहिए वह चाहिए methi dana. दोस्तों methi dana गुणों की खान है, इसके इतने सारे प्रयोग हैं कि आप अगर मैं इसकी एक खाली वीडियो methi dana के ऊपर बनाऊँ ना, तो वो वीडियो बहुत अधिक लंबी हो जाएगी। इसके इतने सारे फायदे हैं, चाहे आप इसको खाने के लिए प्रयोग कीजिए या इसका तेल बनाकर लगाने के लिए प्रयोग कीजिए, ये हर तरीके से प्रभावी है। दोस्तों आपने methi dana का एक चम्मच से थोड़ा कम लेना है और किसी जैसे मैंने ये कटोरी ली है, आपने भी इसमें डालते रहना है अलग अलग सामग्री। ये हमने methi dana इसमें डाल दिया, एक चम्मच से थोड़ा सा कम। अब जो दूसरी इसके लिए सामग्री चाहिए वह चाहिए दोस्तों अजवाइन। और दोस्तों अजवाइन हमारे शरीर के दर्द को हरने का काम करती है, मोटापे का इलाज करती है, हमारे शरीर को शुद्ध करने का काम करती है, यानी हमारे शरीर की गंदगी को बाहर निकालने का काम करती है। आपने अजवाइन का लेना है एक चम्मच। दोस्तों अजवाइन जो आपने लेनी है वो देसी वाली लेनी है, क्योंकि जो देसी अजवाइन होती है ना, बारीक वाली, वो अच्छा काम करती है। जो मोटी अजवाइन होती है उसमें गुण कम होते हैं। अगली जो इसके लिए सामग्री चाहिए वह चाहिए आपको लहसुन। लहसुन की लेनी है आपने पाँच से सात कली। इनको छील कर साफ कर लेना है और इनको चॉप कर लेना है और चॉप करके उसी कटोरी में डाल देना है जिसमें हमने methi dana, अजवाइन और लहसुन डाली। दोस्तों लहसुन भी आपके शरीर के लिए बेहद कारगर दवा है। ये हर प्रकार के दर्द को दूर करने का काम करती हैं या आपके ब्लड को साफ करने का काम करती है। यदि आप अपने ब्लड को साफ करना चाहते हैं, कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारियों से बचना चाहते हैं, तो आपको हर रोज सुबह खाली पेट दो लहसुन की कली खानी चाहिए। ये हमने पाँच से सात कली चॉप करके इसमें डाल दी। अब आपने जो अगली सामग्री लेनी है वो लेनी है अदरक। दोस्तों अदरक भी हर प्रकार के दर्द का इलाज है। अदरक आपने लेना है एक इंच, इसको छीलकर या बिना छीले भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आपने इसको भी चॉप करके उन्हीं सभी सामग्री के साथ में डाल देना है। अब आपने जो अगली सामग्री लेनी है दोस्तों वो लेनी है आपने कच्ची हल्दी। दोस्तों कच्ची हल्दी यदि आपके पास हो तो सबसे बेहतर है, लेकिन यदि आपको कच्ची हल्दी ना मिले तब आप हल्दी पाउडर का प्रयोग भी कर सकते हैं। कच्ची हल्दी जैसे ही हमने थोड़ी सी कच्ची हल्दी ली, आपने इसको छील कर चॉप करके इसके अंदर डाल देना है। अब जो अगली सामग्री आपने लेनी है वो लेनी है दोस्तों लौंग। दोस्तों लौंग भी आपके शरीर के हर प्रकार के दर्द का इलाज है, क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है, जो आपके शरीर के दर्द को हरने का काम करती है और ये किसी भी तेल की पावर को और भी अधिक बढ़ा देती है। आपने लौंग इसमें डालनी है चार से पाँच, जैसे ये हमने डाल दी। अब आपने क्या करना है दोस्तों, कोई बर्तन लेना है, कोई पैन लेना है, जैसे कि ये हमने लिया, हमने इस सभी सामग्री को इस पैन के अंदर डाल दिया। अब आपने उसके अंदर डालना है सरसों का तेल। दोस्तों सरसों का तेल यदि आपके पास ना हो तो आप तिल के तेल का प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन यदि आप सरसों के तेल का प्रयोग करेंगे वो, वो बेहद अधिक फायदेमंद होगा, क्योंकि सरसों के तेल के गुण होते हैं हमारे शरीर के दर्द को हरने के लिए। यदि आप खाने में भी सरसों के तेल का प्रयोग करते हैं ना तो इससे भी आपको बहुत अधिक फायदे मिलते हैं। दोस्तों आपने आधा कप सरसों का तेल इसमें डाल देना है और इसको आग के ऊपर रखना है, जिससे कि ये उबलता रहे धीरे धीरे। अब दोस्तों आपने इस तेल की पावर को बढ़ाने के लिए, इस नुस्खे की पावर को बढ़ाने के लिए इसमें डालना है अगली चीज़ जो है जायफल, जिससे इस नुस्खे की, इस तेल की पावर बेहद अधिक बढ़ जाएगी। पर जायफल आपने ये पूरा नहीं डालना है, आपने थोड़ा सा जायफल डालना है। इसको घिसकर दो चुटकी के आसपास जैसे ही हमने डाल दिया, आपने भी ऐसे डालकर इसको आग पर उबलने देना है। दोस्तों, आपने तेल को तब तक उबालना है जब तक कि जो जो आपने इंग्रेडिएंट डाले थे वो हल्के हल्के भूरे रंग, काला रंग ना हो जाए। और जब ये हमारा हो गया तब आपने इसको आग से नीचे उतार कर रख देना है। आपने आग से नीचे उतार कर थोड़ी देर तेल को ऐसे ही रखा रहने देना है, क्योंकि तेल थोड़ी देर तक ऐसे ही उबलता रहता है। आपने तब इसका प्रयोग करना है जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए, तब आपने इसको छान लेना है और किसी कांच के बर्तन में भरकर रख देना है। दोस्तों, ये हो गया आपका तेल रेडी, जो आपके शरीर के हर दर्द को हर लेगा। अब जानते हैं इसका प्रयोग आपने कैसे करना है। दोस्तों, आपने क्या करना है, जहां पर भी आपको दर्द की समस्या है वहां पर आपने इस तेल की दो बूंद डालनी है और हल्के सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है। उसके बाद किसी गर्म कपड़े से आप उसको ढक दीजिए या आप ऐसे ही रखा रहने दीजिए। आप सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे तो इससे ये तेल आपकी बॉडी के अंदर ऑब्जर्व हो जाएगा और ये तेल अपना काम करना शुरू कर देगा। यदि आपको अधिक दर्द रहता है तब आप दिन में तीन बार इसका प्रयोग कीजिए, लेकिन यदि आपको हल्का दर्द है तब आप एक से दो बार इसका प्रयोग कीजिए। और दोस्तों, पहले ही दिन से इसका असर आपको दिखाई देगा, ये आपके दर्द को छूमंतर की तरह गायब दे, कर देगा। अब इन दो नुस्खों को अपनाइए और दोस्तों अपने शरीर के हर दर्द से छुटकारा पाइए। तो दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।